पहली बात तो है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर कोई भी टीका टिपड़नी हो यह अच्छी बात नहीं है, पर अधू यह बहुत महत्मून फैसला है, अब बलकुल सही बात, कोई भी राज्यतिकल को, किसी भी उस विक्ति को जो चुनाओं में चुनाओं लड़ता है, किसी अधार पर वोट लेना गलत है, मैं इसका पूरी तरह से समर्तन करती हूं, और तही देल से स्वागत करती हूं, हम किसको वोट दे रहे हैं, यह उस व्यक्ति पर निर्फर होना चाहिए, ना कि उसकी जाती पर, व्यक्ति विशेष कैसा है, हमारा अजन प्रतितिरी जो होने वाला है, वो इस लाइक है या नहीं है, उसकी क्या क्वालिफिकेशन है, वो कितना पढ़ा लिखा है, वो किस व्यक्तित वुक का धनी है, हम सभी को इस फैसले का स्वागत करना चाहिए, समान करना चाहिए. सरवच न्याले का जो निर्णे है, कि धर्म जाती के अधार पर वोट नहीं मागेने जाना चाहिए, यह गैर कानून है, मैं इस बात का पूर्ता समर्थन करता हूँ, कानून तो है, सही बात है, उसके अलावा भी आप देखें, कि आज जो देश में इस्तितिया है, जो मद् धर्म के नाम पर जो वोट मांगने का आज जो निर्णे लिया गया है, वो बहुत ज़्यादा सरानी है, कि कोई भी वेक्ति, कोई भी राजनीतिक धर्म के नाम पर वोट ना मांगे, और इसके देश का विकास होगा, देश के हित में यह बात कही गई है, और आगे आने वाल जाएगा आप चुनाओ, बहुती स्वागत योग और बहुती एतिहासिक है, क्योंकि जो देश की अखंडता वा लोगतंतर के लिए मील का पत्थर साबीत होगा यह निर्णे, देश की विकास वा जन्मानस के आपसी प्रेम में प्रकरता होगा सभावना लाएगा यह निर् साबना को देखें, जिसमें उस्पस्टोल लेख है, समाजवादी एवां पंथ नर्पेक्ष, पंथ नर्पेक्ष ताक पर है, धर्म को पादन की सतंतरता अवश्य है और धर्म को बोट मांगने का साधन कतेनी बनाना चाहिए